विपक्ष ने बोला तो उसे एंटी नेशनल कह दिया, जनता ने मैंडेट खिलाफ में दिया तो उसे अनपढ़ कह दिया, हमारे जैसे पत्रकारों ने सच का सामना कराया तो हमें देश विरोधी कह दिया। पिछले नौ सालों में सवाल पूछती हर आवाज को बीजेपी और उसकी पालतू मीडिया ने विलन घोषित करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन क्या अब इन्हें भी अंधभक्त एंटी नेशनल कहेंगे? दोस्तों, सरकार की पालतू मीडिया सकपकाई हुई है, उसे समझ नहीं आ रहा कि करे तो करे क्या। सतपाल मलिक का विस्फोटक interview तो जैसे तैसे छुप गया, लेकिन ये चेहरा तो देश की सुरक्षा के सबसे बड़े चेहरों में से एक है। इनकी बात कैसे नजरअंदाज कर दी जाए? दोस्तों, ये है भारतीय सेना के अठारहवें थल सेना अध्यक्ष रिटायर्ड general shankar roychowdhury. दोस्तों, रिटायर्ड general shankar roychowdhury ने अपनी जिंदगी के चालीस साल देश की सुरक्षा में दे दिए। आज Shankar Roy Chowdhury दुनिया के सामने साफ शब्दों में कह रहे हैं कि Pulwama हमले के लिए अगर कोई जिम्मेदार है तो वो प्रधानमंत्री नरेंद्र modi की सरकार और NSA Ajit Doval. Telegraph को दिए एक interview में अठारहवें थल सेना अध्यक्ष रहे रिटायर्ड general shankar roychowdhury ने बिना लाग लपेट कह दिया, Pulwama में जानमाल के नुकसान की पहली जिम्मेदारी प्रधानमंत्री के नेतृत्व वाली सरकार पर है, जिसे राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार एनएसए द्वारा सलाह दी जाती है। ये एक धक्का था। रिटायर्ड general shankar roychowdhury ने आगे कहा कि हमले के पीछे खुफिया विफलता के लिए NSA Ajit Doval को भी उनके हिस्से का दोष मिलना चाहिए। दोस्तों, रिटायर्ड general shankar roychowdhury ने सरकार को उसकी गलती याद दिलाते हुए साफ शब्दों में कह दिया कि पच्चीस सौ से ज्यादा जवानों को ले जा रहे अठहत्तर वाहनों के काफिले को ऐसे हाईवे से नहीं ले जाना चाहिए था जो पाकिस्तान सीमा के इतने करीब है। दोस्तों, याद कीजिए, ठीक यही बात जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने कुछ दिन पहले कही थी कि सीआरपीएफ ने जम्मू से श्रीनगर तक सड़क से यात्रा करने की बजाय विमान से यात्रा करने का अनुरोध किया था, लेकिन केंद्रीय गृह मंत्रालय जो उस वक्त राजनाथ सिंह के पास था, उन, उन्होंने जवानों के लिए विमान देने से मना कर दिया। दोस्तों, जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने यह भी दावा किया था कि जब उन्होंने इन विफलताओं के बारे में modi जी को, प्रधानमंत्री को बताया कि ये सब हमारी भूल की वजह से हुआ है, तो पीएम ने उन्हें चुप रहने के लिए कह दिया था। तो पहले सत्यपाल मलिक और अब नाइनटीन नाइंटी वन और नाइनटीन नाइंटी टू के बीच जम्मू कश्मीर के सोलह कोर की कमान संभालने वाले रिटायर्ड general shankar roychowdhury दोनों एक ही बात बोल रहे हैं कि हमले को रोका जा सकता था अगर जवानों को सड़क के रास्ते ना ले जाकर हवाई रास्ते ले जाया जाता तो। दोस्तों, जनरल रॉय चौधरी ने Telegraph से कहा है कि ये एक गलती है जिससे सरकार अपना पल्ला झाड़ने की कोशिश कर रही है। मैं दृढ़ता से मानता हूं कि सैनिकों को विमान से ले जाना चाहिए था जो नागरिक उड्डयन विभाग, वायुसेना या बीएसएफ के पास उपलब्ध हैं। उन्होंने आगे ये भी कहा कि विफलता का कोई दावेदार नहीं होता है। सोचिए कितनी बड़ी खबर है।
देश के एक पूर्व सेना अध्यक्ष जिनकी देशभक्ति पर कोई माई का लाल सवाल पूछने की हिम्मत नहीं कर सकता, जिन्होंने अपना सारा जीवन देश की सुरक्षा में लगा दिया, वो साफ साफ कह रहे हैं कि पुलवामा हमला हमारे इंटेलिजेंस फेलियर का नतीजा था, जिससे सरकार पल्ला झाड़ रही है। दोस्तों, भारत जैसे मुल्क के लिए खबर कतई हल्की नहीं हो सकती। हम दशकों से दशकों से पाकिस्तान प्रायोजित आतंकवाद को झेल रहे हैं। कश्मीर सहित देश के कितने शहरों में आतंकी हमलों में हमने अपनों को खोया है। हर साल करोड़ों हम अपनी नेशनल सिक्योरिटी में खर्च कर देते हैं, सिर्फ इसीलिए कि ऐसा होने से रोका जा सके। और अगर पुलवामा में ऐसा हुआ तो क्या इसके लिए किसी की कोई जवाबदेही तय नहीं होगी? शहीदों की शहादत पर वोट की रोटी तो सबने सेकी, लेकिन तिरंगे में लिपटे इन जवानों की शहादत के पीछे किसका फेलियर है, किसकी गलती से ये चूक हुई, कहां हमसे हमसे गलती हुई? अगर इसकी जवाबदेही हम तय नहीं कर पाएंगे तो एक मुल्क के तौर पर इस इस तरह के हमले आगे ना हो हम कैसे रोकेंगे? पहले सत्यपाल मलिक और अब 18वें स्थल सेना अध्यक्ष रहे retired general shankar roychowdhury के इस खुलासे पर आप क्या सोचते हैं? comment बॉक्स में जरूर लिखें। चैनल को ज्वाइन भी करें और सब्सक्राइब भी।